नमस्कार, मैं संतोष चौहान। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ कि थक्के वाला दही कैसे जमाया जाता है और जो डेयरी वाले जो दही जमाते हैं, परफेक्ट दही जो जमता है वो कैसे जमाया जाता है। क्योंकि बहुत से लोगों की शिकायत रहती है कि जब हम दही जमाते हैं तो वो लेसदार दही जमता है, परफेक्ट दही नहीं जमता। तो वही आप इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ पर मैंने एक बोल लिया है और उसमें डाल रही हूँ दूध। ये मैंने फुल क्रीम मदर डेयरी का एक लीटर दूध लिया है। तो दूध को हाई फ्लेम पर पहले हम उबाल लेंगे। अगर आप रखे हुए दूध में दही जमा रहे हैं, यानी पहले का दूध रखा है, तो दही जमाते समय एक बार उसको पूरी तरह से उबाल लेना, तभी दही परफेक्ट जमेगा। ऐसा मत करना कि हल्का सा गर्म हुआ और हमने जमा दिया। पहले के रखे हुए दूध को भी एक बार आप अच्छी तरह उबाल लेना, उसके बाद ही दही को जमाना। अब दूध हमारा उबल चुका है, अब इसको हम ठंडा होने देते हैं और बीच-बीच में हम इसको हिलाते रहेंगे ताकि इसमें मलाई ना जमे, ऊपर मलाई ना आ जाए। तो बीच-बीच में जो जब दूध हमारा ठंडा हो रहा है तो बीच-बीच में एक दो बार आप हिला देना। अब ये गैस ऑन नहीं है, दूध को हम ठंडा कर रहे हैं। एक बात और है दही जमाने के लिए ध्यान देने वाली कि जब हम दही जमाते हैं तो गर्मियों में अलग तरीके से जमाया जाता है, सर्दियों में अलग तरीके से जमाया जाता है। दोनों में बहुत डिफरेंस होता है कि जब हम थोड़ा सा पार्ट दही जमाने के लिए जब हम डालते हैं दही का, तो गर्मियों में कितना डलता है, सर्दियों में कितना डलता है, सर्दियों में दूध कितना गर्म होना चाहिए, गर्मियों में कितना गर्म होना चाहिए, तो ये सब चीज़ें भी बहुत मैटर करती हैं। तो जिस मौसम में आप दही जमा रहे हैं तो उस मौसम का आपको ध्यान ज़रूर रखना है। तो मैं वीडियो में आपको बताऊंगी कि आपको जैसे अब विंटर आने वाली है, सर्दी आने वाली है, तो हमें जो दूध है हल्का सा गुनगुना होना चाहिए, गुनगुने से यानी थोड़ा गर्म होना चाहिए। और अगर हम गर्मी में दही जमाते हैं तो बिल्कुल नॉर्मल गुनगुना होना चाहिए, क्योंकि अगर ज़्यादा गर्म दूध में हमने गुनगुने से ज़्यादा गर्म दूध में डाल दिया गर्मियों में तो दही हमारा खट्टा हो जाएगा। और सर्दियों में क्या होता है, सर्दियों में हमें गुनगुना जो दूध होता है उससे थोड़ा ज़्यादा गर्म दूध होना चाहिए। तो ये बातें भी बहुत मैटर करती हैं जब हम दही जमाते हैं। अब दूध है, दूध हमारा ठंडा हो चुका है। दूध को मैंने देखिए दिखा रही हूँ, आप हाथ से मैं अच्छी तरह से पकड़ पा रही हूँ और काफ़ी देर मैंने इसको होल्ड किया है, तब भी मेरे हाथ नहीं जल रहे हैं। तो इतना गर्म दूध होना चाहिए विंटर में।
अब मैं डाल रही हूँ इसमें वन टेबल स्पून दही। तो दही हम जब डालते हैं जमाने के लिए तो वन टेबल स्पून इसलिए मैंने डाला क्योंकि विंटर के लिए ये मैं वीडियो बना रही हूँ कि विंटर में आपको दही कैसे जमाना है। आप हल्का गुनगुने से ज़्यादा गर्म होना चाहिए और वन टेबल स्पून दही इसमें डलेगा। अब देखिए दूसरी बात यह है कि आप देख रहे होंगे मैं एक बर्तन से दूसरे बर्तन में इसको पलट रही हूँ। तो कम से कम आपको तीन चार बार एक बर्तन से दूसरे बर्तन में दही दूध को पलटना है, तभी आपका जो दही है बिल्कुल परफेक्ट जमेगा। जो हमने इसमें दही का पार्ट डाला है दही जमाने के लिए, थोड़ा सा दही डाला है, वो पूरे दूध में जब तक अच्छी तरह नहीं मिल जाएगा तब तक जो हमारा दही है परफेक्ट थक्के वाला नहीं जमेगा। तो एक दो बार हमने पलटना ज़रूरी है। अब हम इसको ढककर रख देंगे। मैं नाइट में जमा रही हूँ, सुबह तक ये परफेक्ट जमकर तैयार हो जाएगा। इसको मैं रूम टेम्परेचर पर रखूँगी जहाँ पर पंखा ना चल रहा हो। अब देखिए सुबह हो चुकी है। अब मैं दिखाती हूँ आपको दही। ये देखिए कितना परफेक्ट आप देख पा रहे होंगे। एक बात और है, जब हम रात को दही जमाते हैं तो वो और भी अच्छा जमता है। दिन का जमाया हुआ दही और रात के जमाए हुए दही में भी फ़र्क होता है। देखिए मैं इसको दिखा रही हूँ आपको, देखिए कितना परफेक्ट दही जमा है ये। तो जो टिप्स मैंने आपको वीडियो में बताई हैं, अगर आप वो ध्यान रखेंगे तो दही आपका बिल्कुल परफेक्ट जमेगा। ज़्यादातर बातें तो मैंने बता दी हैं वीडियो में, अगर फिर भी कोई बात मुझसे छूट गई हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। अपना कमेंट ज़रूर कीजिएगा अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है सो। और टिप्स को ध्यान रखिए और परफेक्ट थक्के वाला दही जमाइए। वीडियो देखने के लिए।